इंडिया में दिन ब दिन डीजल और पेट्रोल की प्राइस बढ़ रही है। लास्ट 20 दिन में 15 दिन जो है वो पेट्रोल की प्राइस बढ़ चुकी है और इससे ये चीज़ तो पता चल रही है कि आने वाला समय कुछ अलग होने वाला है। मतलब आने वाले समय में हम पेट्रोल और डीजल की प्राइस अफोर्ड नहीं कर पाएंगे। यहाँ पे हम फ्यूचर में इलेक्ट्रिकल व्हीकल यूज़ करने वाले हैं। रिसेंटली नितिन गडकरी जी ने ये कहा है कि ईवी इंडस्ट्री का मास प्रोडक्शन होने वाला है इंडिया में, जो मोदी जी के मेक इन इंडिया के अंदर आता है। तो इससे फ्यूचर में इंडिया में ईवी इंडस्ट्री में बहुत सारे jobs अवेलेबल होने वाले हैं। अगर आप अपने करियर को एडवांस लेवल पे लेके जाना चाहते हो या फिर ईवी इंडस्ट्री में काम करना चाहते हो तो ये वीडियो आपके लिए है। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कि ईवी इंडस्ट्री में कौन से jobs आने वाले हैं, उसकी सैलरी क्या होगी और उसके साथ साथ हम बात करेंगे अगर आपको ईवी इंडस्ट्री में काम करना है तो आपके पास क्या स्किल सेट होना चाहिए। सभी के बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे, तो वीडियो के अंत तक ज़रूर देखिए। अगर आपको वीडियो पसंद आएगा तो इस वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करना ताकि उनको भी इस बारे में पता चल जाए। इंडिया में हर साल 8 लाख इंजीनियर्स ग्रेजुएट होते हैं, बट उसमें से ओनली 16 to 20% जो स्टूडेंट्स है उनको बहुत बढ़िया जॉब मिलता है। बाकी के जो 80-85% जो स्टूडेंट्स है वो दर दर भटकते रहते हैं, प्राइवेट jobs कर ढूंढते रहते हैं, बहुत बढ़िया जॉब की तलाश में हमेशा रहते हैं। इसका जो मेन रीज़न है वो है स्किल गैप। इंडिया में जो एजुकेशन सिस्टम है उसमें जो सिखाया जाता है और इंडस्ट्री में जो हम काम करते हैं उसमें बहुत बड़ा डिफरेंस है और उसी को कहते हैं स्किल गैप। आपके पास पर्टिकुलर स्किल सेट नहीं होगा तो आपको जॉब नहीं मिलेगा। बहुत सारे jobs आप अप्लाई करते रहेंगे और आपको पता चल जाएगा कि आपके पास ये स्किल सेट नहीं है, उस वजह से आपको ये जॉब नहीं मिल रहा है। बहुत सारे रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन में ये चीज़ मेंशन की जाती है कि आपके पास पर्टिकुलर स्किल सेट नहीं है, इस वजह से आप यहाँ पे अप्लाई नहीं कर सकते। इंडिया में जो 70% एम्प्लॉयज़ है वो मानते हैं कि वहाँ पे एजुकेशनल स्किल गैप है, मतलब आपके एजुकेशन में जो सिखाया जाता है और आपको इंडस्ट्री में जो आप काम करते हैं उसमें बहुत बड़ा डिफरेंस है। इस वजह से बहुत सारे स्टूडेंट्स को जॉब नहीं मिल पाती। तो ये स्किल सेट आप कहाँ से एक्वायर कर सकते हैं? तो इस वीडियो को हम दो पार्ट में डिवाइड करते हैं। तो पहले पार्ट में हम बात करेंगे कि कौन कौन से jobs आने वाले हैं इन फ्यूचर में, मतलब ईवी इंडस्ट्री में कौन से jobs आने वाले हैं और उसकी एवरेज सैलरी क्या होगी। दूसरे पार्ट में हम बात करेंगे कि अगर हमें ईवी इंडस्ट्री में काम करना है तो हमें कौन से स्किल सेट सीखना बहुत इंपॉर्टेंट है। बट आगे बढ़ने से पहले कुछ इंपॉर्टेंट बातें आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। अगर आप मैकेनिकल बैकग्राउंड से हो तो आपके लिए Unacademy लेके आ रही टेक्नोलॉजीज फॉर टुमारो, जिसमें आपको फ्री सर्टिफिकेशन वर्कशॉप प्रोवाइड करने वाले हैं। ये जो वर्कशॉप है वो एडवांस ऑटोमोटिव टेक्नोलॉजीज पे होने वाला है, मतलब ईवी इंडस्ट्री में जो एडवांस ऑटोमोटिव टेक्नोलॉजी यूज़ की जाएगी उस पर ये वर्कशॉप होने वाला है। ये अप्रैल का लास्ट वर्कशॉप है और ये जो वर्कशॉप है वीकेंड में होने वाला है, मतलब 16 अप्रैल को शाम को 4 बजे। इसमें पार्टिसिपेट करके आप एडवांस ऑटोमोटिव टेक्नोलॉजी सीख सकते हो।
वैसे तो ये वर्कशॉप है वो 2000 रुपये का कंडक्ट किया जाता है, बट यहाँ पे Unacademy आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट लेके आ रही है। इससे आप जान सकते हो कि टेक्नोलॉजीज़ फॉर टुमारो, मतलब आने वाले समय में कौन से टेक्नोलॉजीज़ होने वाले हैं और आप उसका यूज़ कैसे कर सकते हो। दूसरा जो वर्कशॉप है वो है इलेक्ट्रिकल वालों के लिए, इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक स्टूडेंट्स के लिए, जो कॉन्क्लेव 2.0 फ्री सर्टिफिकेशन वर्कशॉप होने वाला है। इस वर्कशॉप में आपको सिखाया जाएगा IoT 360 और इंट्रोडक्शन टू ड्रोन टेक्नोलॉजी। ये जो वर्कशॉप है वो 16 और 17 अप्रैल को होने वाला है दोपहर के 12 बजे, और इसमें एनरोलमेंट करके आप फ्यूचर स्किल सीख सकते हो। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, दोनों वर्कशॉप में एनरोलमेंट करना। बहुत बढ़िया वर्कशॉप्स होने वाले हैं mechanical, electrical and electronics branch के लिए। अगर आप दूसरे ब्रांच से हो तो भी एनरोलमेंट करना कि नई चीज़ें क्या होने वाली है वो भी आपको पता चल जाएगा। तो अभी बात करते हैं पहले पार्ट की। तो पहला पार्ट जो है वो हमारा है कि ऐसे कौन से jobs आने वाले हैं ईवी इंडस्ट्री में जिसमें हम बहुत बढ़िया करियर बना सकते हैं और उसकी सैलरी क्या होगी। तो यहाँ पे फ्यूचर में जो है वो 10 मिलियन प्लस jobs आने वाले हैं हाइब्रिड इलेक्ट्रिकल व्हीकल में, प्लस 5 मिलियन से ज़्यादा लोग जो है वो सॉलिड वर्क्स यूज़ करेंगे। सॉलिड वर्क्स एक बहुत बढ़िया सॉफ्टवेयर है जिससे मॉडलिंग की जाती है, जो ईवी इंडस्ट्री की जो व्हीकल की मॉडलिंग है या फिर जो बैटरी डिज़ाइन की जाती है वो यहाँ पे सॉलिड वर्क्स में कर सकते हैं। 2 मिलियन प्लस जॉब जो है वो सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री में आने वाले है, क्योंकि ड्रोन टेक्नोलॉजी बहुत पॉपुलर होने वाली है आने वाले समय में। जो डिलीवरी है, फूड डिलीवरी या फिर आपके जो अमेज़न से पार्सल आते हैं वो आपके घर पे ड्रोन द्वारा पहुंचाए जाएंगे। तो यहाँ पे सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री भी बहुत बूम में आने वाली है, जैसे ईवी इंडस्ट्री आने वाली है। तो इसमें आप बहुत बड़े जॉब पा सकते हो। एवरेज सैलरी की बात करें तो यहाँ पे 6.7 लैक्स पर एनम की आपको एवरेज सैलरी मिल सकती है और इससे आपका बहुत बढ़िया करियर बन जाएगा। यहाँ पे ओनली एवरेज सैलरी के बारे में बात कर ले, बट इससे ज़्यादा आपको सैलरी मिल सकती है अगर आप CFD, VLSI या फिर FEA engineer बनते हो तो। बट अभी क्वेश्चन आता है कि हमें इसमें जॉब कैसे मिल सकता है। सर आपने तो हमें बता दिया कि 6.7 लाख पर एनम की हमें सैलरी मिल जाएगी, बट यहाँ पे कौन से स्किल सेट इंपॉर्टेंट है या फिर हमें क्या करना चाहिए जिससे हमें ये जॉब मिल सकते हैं। तो यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट आता है Unacademy का, जो हमारा पार्ट 2 है इस वीडियो का। तो ये जॉब पाने के लिए Unacademy आपको हेल्प कर सकती है। तो यहाँ पे आप जॉब रेडी कैसे हो सकते हो उसके बारे में Unacademy बात करती है। अगर आपको कोई भी स्पेशलाइजेशन करना है तो आपको पहले उसका बेसिक्स या फिर कोर जो है वो स्ट्रेंथन करना पड़ेगा। उसके बाद टूल मास्टरी, जो पर्टिकुलर टूल यूज़ किया जाता है इंडस्ट्री में वो आपको सीखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद आप स्पेशलाइजेशन करोगे, स्पेशलाइजेशन होने के बाद नेक्स्ट जनरेशन जो इलेक्टिव्स है वो आपको सीखना बहुत इंपॉर्टेंट है, और बाद में जो है वो इंटरव्यू रेडीनेस। तो इन सभी कोर्स गोल से अगर आप जाते हो तो आपको बहुत बड़े जॉब मिल सकता है। ओके, तो यहाँ पे Unacademy आपको क्या हेल्प करेगी? तो जॉब रेडी की बात करें तो यहाँ पे मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक स्टूडेंट्स के लिए बहुत बढ़िया कोर्स ऑप्शन Unacademy लेके आ रही है, उसके बारे में बात करते हैं। तो यहाँ पे 300 प्लस आवर्स का Unacademy जो है वो कोर्स प्रोवाइड कर रही है, जिसमें आपको FEA, CFD, EV जैसे टॉपिक सिखाए जाएंगे। ये नेक्स्ट जनरेशन मैकेनिकल के लिए बात हो रही है। सेकेंड जो है वो सॉफ्टवेयर आपको सिखाए जाएंगे जो इंडस्ट्री में बहुत बढ़िया यूज़ करते हैं, जैसे कि सॉलिड वर्क्स, NX CAD, ANSYS, जो हेल्प करता है आपको डिजाइनिंग पार्ट में और एनालिसिस पार्ट में। लाइव प्रोजेक्ट्स आपसे करवाए जाएंगे, वीकली डाउट सॉल्विंग सेशन भी मिल जाएगा आपको, इंटरव्यू प्रिपरेशन भी आपको करवाया जाएगा। और सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि आपको यहाँ पे सर्टिफिकेशन भी प्रोवाइड करने वाले हैं। और अगर आप इलेक्ट्रिकल या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स ब्रांच से हो तो आपके लिए भी सेम चीज़ें होने वाली है। प्लस यहाँ पे आपके जो सॉफ्टवेयर है वो सिर्फ अलग रहेंगे, जो आपके रिक्वायर्ड ब्रांच से सॉफ्टवेयर है वो आपको सिखाए जाएंगे। तो Unacademy की तरफ से बहुत बड़े ऑप्शंस यहाँ पे अवेलेबल है, जिससे आपको नेक्स्ट जनरेशन फ्यूचर में जो भी jobs आने वाले हैं उसमें आपको बहुत बड़े सैलरी पैकेज और बहुत बड़े आप करियर बना सकते हो। सबसे बढ़िया Unacademy आपको हेल्प करती है इंटरव्यू रेडीनेस के लिए। इंटरव्यू बहुत बड़ा रोल प्ले करता है आपके रिक्रूटमेंट में, क्योंकि कोई भी रिक्रूटमेंट जो है वो इंटरव्यू के बिना ख़त्म नहीं होती। इंटरव्यू रेडीनेस की बात की जाए तो आपको ऑप्टिमाइजेशन सीवी सिखाया जाएगा, मतलब जो कीवर्ड्स है वो आपके सीवी में आपको कैसे डालना है, जिससे आपको जॉब रिक्वायरमेंट या फिर जॉब रिक्रूटमेंट में फर्स्ट स्टेज आप आराम से क्लियर कर सकते हो। सेकेंड, आपको कॉन्फिडेंट बॉडी लैंग्वेज सिखाया जाता है, मतलब इंटरव्यू देते समय आपको क्या चीज़ों का ध्यान रखना है, आपका बॉडी पोस्चर क्या होगा और आप कैसे इंटरव्यू दे सकते हो, उसके बारे में आपको डिटेल में गाइड किया जाएगा। Plus building rapport बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है इंटरव्यू में। प्लस आपको प्रोजेक्ट्स और सर्टिफिकेशन भी प्रोवाइड करने वाले हैं। तो फ्री सर्टिफिकेशन ऑलरेडी मैंने बता दिया है कि आप Unacademy की जो फ्री सर्टिफिकेशन होने वाले हैं इस मंथ में, उसमें ज्वाइन कर लेना, जिससे आपको बहुत बड़ा सर्टिफिकेशन और नॉलेज मिल जाएगा। तो अभी बात आती है इसमें कौन कौन एनरोलमेंट कर सकते हो। तो एनरोलमेंट की बात की जाए तो अगर आप थर्ड ईयर में हो, फोर्थ ईयर में हो और जॉब के लिए अप्लाई करना चाहते हो, जैसे ही आपका इंजीनियरिंग खत्म हो जाए आपको जॉब चाहिए तो आप इसमें ज़रूर एनरोलमेंट करना। या फिर आप थर्ड ईयर में हो, फोर्थ ईयर में हो, अभी से अपना पोर्टफोलियो बनाना चाहते हो तो भी आप इसमें एनरोलमेंट कर सकते हो। या फिर आप फ्रेशर्स हो और आपको बहुत बढ़िया जॉब नहीं मिल रहा है, आपके कोर इंजीनियरिंग में जॉब करना चाहते हो बट आपको जॉब नहीं मिल रहा है तो भी आप इसमें एनरोलमेंट कर सकते हो। और रिसेंटली जिनको जॉब मिला है बट वो जॉब से सेटिस्फाई नहीं है वो भी इसमें एनरोलमेंट कर सकते हैं। सो बहुत बढ़िया ऑप्शन यहाँ पे अवेलेबल है जिसका फ़ायदा आप उठा सकते हो। Unacademy आपके लिए बहुत बढ़िया ऑप्शंस लेके आ रही है, सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, आप वहाँ से एनरोलमेंट कर सकते हो। और सबसे इंपॉर्टेंट बात है, Unacademy आपको यहाँ पे पेड इंटर्नशिप भी प्रोवाइड करने वाले हैं। तो ये कोर्स के साथ साथ आपको पेड इंटर्नशिप भी मिल जाएगी, जिससे आपका बहुत बढ़िया पोर्टफोलियो और एक्सपीरियंस बिल्ड हो जाएगा। तो I hope आपको सभी चीज़ें समझ में आ करेंगी। फिर भी आपको कोई भी डाउट है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछना, मैं डेफिनेटली आपको हेल्प करूंगा। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया होगा तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। धन्यवाद।